नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी के लिए डेली अखबार के माध्यम से जो भी न्यूज़ प्रकाशित की जाती है सुबह सुबह मैं आप सभी के बीच में लाने की पूरी कोशिश करता हूं। ये बात आप सभी ने देखा होगा। सैंतीस शिक्षकों के प्रमाण पत्र योग्य नहीं। आप सभी को ये भी पता है कि आजकल के के पाठक जी के निर्देशानुसार अड़तीसों जिला में जो भी टीआरई वन में हमारे साथी चयनित हुए हैं और विद्यालय में योगदान कर लिए हैं, उनका चेकिंग जो है वो चल रही है, थंब इंप्रेशन। अब इसमें हमारे साथी पकड़े जा रहे हैं। डीओ ने शिक्षकों को निर्गत विद्यालय आवंटन पत्र किया निरस्त। अभ्यर्थियों के पास बीएड प्रमाण पत्र नहीं, कई सी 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 वी एस tet में पाए गए फेल, सीबीएसई जो भी होगा यहाँ पर, जो भी जहां से भी इन्होंने टीईटी का परीक्षा दिया था वहां पे फेल पाए गए। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा पहले चरण में बहाल सैंतीस नवनियुक्त शिक्षकों के प्रमाण पत्र शिक्षक बनने योग्य नहीं पाए गए। डीओ जियाउल होद्दा खान ने बताया है कि गड़बड़ी मिलने पर छह शिक्षकों को औपबंधिक नियुक्ति पत्र तो इकतीस शिक्षकों के स्कूल आवंटन पत्र को निरस्त कर दिया गया है। कई अभ्यर्थियों के पास बीएड प्रमाण पत्र नहीं तो कई के पास में ctet व stet में अनुत्तीर्ण पाए गए हैं। स्कूल में योगदान के समय प्रस्तुत किए गए शैक्षणिक पत्र में पात्रता योग्य नहीं मिलने पर हटा दिया गया है। डीओ ने बताया है कि जिले के छह शिक्षकों की काउंसलिंग के बाद निर्गत औपबंधिक नियुक्ति पत्र को निरस्त किया गया है। हाई स्कूल में बहाल हरेंद्र कुमार स्नातक में विषय समूह नहीं होने, प्लस टू स्कूल में नियुक्त परमानंद कुमार, संजीव कुमार व सोनाली कुमारी को stet अनुत्तीर्ण होने व प्राइमरी स्कूल के लिए चंदन पांडे व इराम अनिश tet अनुत्तीर्ण रहने की वजह से औपबंधिक नियुक्ति पत्र निरस्त किया गया है। तो देखिए, इस प्रकार से जितने भी साथी हमारे पकड़े गए हैं उनका नियुक्ति पत्र जो है एक तरह से निरस्त कर दिया गया है। अब आगे क्या होगा ये बताना बड़ी मुश्किल है, लेकिन इतना जरूर है कि बड़ी तेजी से चेकिंग चल रही है और जो भी साथी हमारे फर्जी हैं वो पकड़े जा रहे हैं। अब उनको जेल में भी डाला जाएगा या क्या किया जाएगा ये तो बाद में ही पता चलेगा। पर सैंतीस नवनियुक्त शिक्षकों के प्रमाण पत्र शिक्षक बनने योग्य नहीं था, इसलिए कई का तो औपबंधिक नियुक्ति पत्र को निरस्त किया गया है तो कई साथी का विद्यालय आवंटन पत्र को निरस्त कर दिया गया है।